Hello dear students, welcome back to our channel Gyan Lab once again. आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से बोलना चाहूँगी कि अब तक अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कीजिए, उसमें सर्च कीजिए gyanlab. ये ग्रुप इसलिए ज्वाइन करना है क्योंकि हमने आपको इस ग्रुप में 11th standard के सारे soft copy of biology and physics notes provide कर दिए हैं। टारगेट पब्लिकेशंस के सॉफ्ट कॉपी सारे चैप्टर्स के, चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर लास्ट तक सारे चैप्टर्स की सॉफ्ट कॉपी की नोट्स हमने आपको प्रोवाइड कर दी है। आपको हमने गूगल ड्राइव की लिंक दी है जिस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे और आप वो नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। ये मैं उनके लिए बोल रही हूँ जो करंटली 11th में हैं और उनके लिए भी बोल रही हूँ जो 10th standard पास हो गए हैं, मतलब जिनका 10th standard में, जो अभी 10th में है, जिनका एग्जाम कैंसिल हो चुका है, इंटरनल असेसमेंट अनाउंस किया गया है, तो वो लोग भी अपनी 10th की पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं, उनको वेट करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ऑलरेडी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स इसमें कवर कर दिए हैं। सबसे पहले 5th chapter बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कवर कर दिया है। ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा एक दो लेक्चर में, तो ये चैप्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो और स्टार्टिंग के भी कुछ सेशंस मैंने अपलोड कर दिए हैं, उनके बाकी के सेशंस भी हम जल्दी लेकर आएंगे। तो अगर अब तक चैनल को शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के साथ तो 10वीं और 11वीं के बच्चों के साथ ये चैनल ज़रूर शेयर करें। और जो 12th के बच्चे एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनको भी अगर अपना बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो वो भी ये वीडियो देख सकते हैं। अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर देना। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ enzymes के बारे में बात करके। हमने लास्ट टाइम पढ़ा था enzymes होते क्या हैं। enzymes एक ऐसे बायोमोलिक्यूल है, एक ऐसा बायोलॉजिकल कैटलिस्ट है जो मेटाबॉलिक प्रोसेसेस को फास्ट करता है। बेसिकली एंजाइम का काम वही है जो एक साइकिल में गियर का काम होता है। एक बाइक में जो रेस देने के लिए गियर लगा हुआ होता है, जो स्पीड बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक उसी तरीके से एंजाइम का भी एक्टिविटी होता है। जैसे हम दुकान की शटर पे ग्रीस लगाते हैं, साइकिल की चेन में ग्रीस लगाते हैं ताकि साइकिल फास्ट और स्मूथ रन कर सके, ठीक उसी तरीके से हमारी बॉडी में जो enzymes होते हैं वो enzymes हमारी बॉडी के मेटाबॉलिक प्रोसेसेस को फास्ट करने में यूज़ करते हैं। तो हमने लास्ट टाइम enzymes की बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स और उनके केमिकल नेचर को पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे properties of enzymes, nomenclature of enzymes and classification of enzymes. Session थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कवर करने की कोशिश करेंगे और गर्मी में भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको बोर्ड के लेक्चर दे सकूँ, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए क्योंकि मेरी मेहनत और आपका फ़ायदा दोनों होना चाहिए। ठीक है, मेरी मेहनत का भी मतलब मुझे फल मिल जाएगा और आपका भी फ़ायदा हो जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज का अभी हमको पहला प्रॉपर्टीज़ ऑफ enzymes के बारे में अगर हम बात करें तो हमको फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या बताई गई है, प्रोटीनेशियस नेचर। प्रोटीनेशियस नेचर मतलब क्या होता है, ये मैंने आपको लास्ट सेशन में ही बताया था कि most of the enzymes present in nature are made up of protein. देखो मैंने आपको एक स्टेटमेंट बोला था, most proteins are made up of, sorry Most enzymes are made up of proteins, but all proteins are not enzymes. मतलब जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, मैं एक टीचर भी हूँ, एक एंटरटेनर भी हूँ, लेकिन अगर आप हर एंटरटेनर को बोलोगे कि ये टीचर होगा या हर टीचर को बोलोगे आप एंटरटेनर भी हो क्या, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है। So most of the enzymes are made up of proteins, लेकिन आप हर प्रोटीन को एंजाइम नहीं बोल सकते। ओके, सो फर्स्ट पॉइंट जो हमको दिया गया है यहाँ पे प्रोटीनेशियस नेचर का, it says that all enzymes are basically made of proteins. मतलब यहाँ पे ऑल बोला गया है, लेकिन मैं हमेशा ये मानती हूँ कि बायोलॉजी में कोई ना कोई एक्सेप्शनल चीज़ ज़रूर होती है, तो आप पढ़ने के लिए ऐसा पढ़ सकते हो that all enzymes are made up of proteins, because proteins are made up of what? Amino acids. Okay, so चलो फर्स्ट पॉइंट तो आपको समझ में आ गया। अब सेकंड पॉइंट में हमको क्या बताया गया है, यहाँ पे हमको एंजाइम के 3D structure के बारे में बताया गया है। 3D conformation, conformation मतलब क्या होता है? Structure. So 3 dimensional structure of an enzyme. Enzyme कोई ऐसा पेपर नहीं है जो 2 डायमेंशनल स्ट्रक्चर हो ना, ये एक 3D molecule है जिसके डायमेंशंस, लेंथ, ब्रेड्थ और विड्थ भी मैटर करता है। So enzyme is a 3D molecule. Okay, 3 dimensional conformation के बारे में देखते हैं क्या बताया गया है हमको यहाँ पे। All enzymes have specific 3 dimensional conformation. सारे enzymes 3D होते हैं। ओके, बार बार बोल रही हूँ, कॉन्फॉर्मेशन वर्ड का मतलब होता है structure. Okay, they have one or more active sites to which the substrate combines. मतलब क्या बोला गया है, समझो कि ऐसा कोई आपका एंजाइम है, ऐसा कोई आपका एंजाइम है, इस एंजाइम के एक एंड पे आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप अटैच होगा जो इस एंजाइम को एक्टिवेट करेगा। enzymes यूजुअली इनएक्टिवेटेड स्टेट में प्रेजेंट होती हैं। जब हमारे एंजाइम के पास सबस्ट्रेट आता है तभी वो एंजाइम एक्टिवेट होता है। ओके, और उसको एक्टिवेट करने के लिए भी हमको या तो कोएंजाइम की ज़रूरत पड़ती है या तो कोफैक्टर की ज़रूरत पड़ती है। कोएंजाइम क्या होते हैं और कोफैक्टर्स क्या होते हैं, ये हमने लास्ट टाइम ही पढ़ा था। जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कोएंजाइम्स होते हैं और जो इनऑर्गेनिक मेटल्स होते हैं वो होते हैं आपके कोफैक्टर्स। तो मैंने एग्जांपल्स भी बताए थे आपको लास्ट टाइम, I hope आपने वो सेशन देखा होगा। नहीं देखा है तो अभी के अभी पहले प्लेलिस्ट में जाइए, एंजाइम का पहले इंट्रोडक्शन सेशन देखिए, फिर ही आज का सेशन देखना, नहीं तो आज का सेशन नहीं समझ में आएगा। तो ये अपना एंजाइम है, ये अपना प्रोस्थेटिक ग्रुप है जो इसको एक्टिवेट कर रहा है। अब हर एक एंजाइम के पास एक स्पेशल साइट होती है, एक स्पेशल क्या होती है, एक स्पेशल साइट होती है जिसको हम बोलते हैं substrate binding site, active site बोल सकते हो आप। यहाँ पे इस एंजाइम के पास क्या है, एक स्पेशल साइट है जिसको आप बोलते हैं एक्टिव साइट, या इसी को आप सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट भी बोल सकते हैं। मैंने आपको प्रीवियस सेशन में ही सबस्ट्रेट का मतलब बताया था। किसका मतलब बताया था? सबस्ट्रेट।
सबस्ट्रेट मतलब क्या होता है? वो मॉलिक्यूल जिसके ऊपर एंजाइम को अटैक करना है। यानी कि समझो एंजाइम यानी कि सीजर, तो सीजर से आप पेपर कट करोगे तो पेपर आपका सबस्ट्रेट हो गया। ठीक उसी तरीके से स्टार्च, अगर आप पोटैटो खाते हो, आप आलू खाते हो, पोटैटो खाते हो, तो आपकी बॉडी में स्टार्च जाता है। तो अब उस स्टार्च को ब्रेक डाउन करने के लिए हमको अमाइलेज एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसी कंडीशन में स्टार्च को हम सबस्ट्रेट बोलेंगे और अमाइलेज को हम एंजाइम बोलेंगे। जिस मॉलिक्यूल के ऊपर अटैक करना है उस मॉलिक्यूल को सबस्ट्रेट बोलते हैं, और जो उस पर अटैक करता है उस मॉलिक्यूल को, अटैकर को एंजाइम बोलते हैं। तो यह आपका एंजाइम है। हर एंजाइम के पास एक प्रोस्थेटिक ग्रुप के लिए साइट होती है और एक सबस्ट्रेट के लिए बाइंडिंग साइट अवेलेबल होती है, जहाँ पे आपका नन्ना मुन्ना सा मासूम सा सबस्ट्रेट आके अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पे समझो आपका सबस्ट्रेट आके अटैच हो गया, तो अब आपका एंजाइम का स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गया। और अब इस सबस्ट्रेट के ऊपर आपका एंजाइम अटैक करना स्टार्ट करेगा और इस सबस्ट्रेट को छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर देगा। तो एंजाइम के पास जो एक्टिव साइट होती है उसको बोलते हैं हम सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट। किसी किसी एंजाइम के पास एक सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट होगी, किसी किसी एंजाइम के पास एक से ज़्यादा सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट भी हो सकती है। डिपेंड करता है एंजाइम किस टाइप की है, उसका फंक्शन क्या है। क्योंकि हमने लास्ट सेशन में पढ़ा था कि हर एक एंजाइम का एक स्पेसिफिक सबस्ट्रेट होता है। मतलब आप किसी भी चाबी से कोई भी ताला नहीं खोल सकते। स्क्वायर ताला है तो उसकी चाबी अलग होगी, राउंड ताला है तो उसकी चाबी अलग होगी। ठीक उसी तरीके से हर एक एंजाइम एक स्पेसिफिक सबस्ट्रेट के ऊपर ही एक्ट करता है। तो देखो यहाँ पे हमको क्या बताया गया है, they have one or more active site to which substrate combines। यानी हमारे एंजाइम के पास एक ऐसी एक्टिव साइट अवेलेबल होती है जहाँ पे आपका बेचारा सा सबस्ट्रेट जाके बाइंड हो जाता है। उसी सबस्ट्रेट से तो हमको हमारा प्रोडक्ट मिलेगा। The point of active site where the substrate joins when the enzyme with the enzyme, it is called substrate binding site। मतलब एक्टिव साइट को ही सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट बोला गया है। एक ही साइट के दो अलग अलग नाम है। जैसे घर पे आपको मोनू बुलाते होंगे और कॉलेज में आपको मनोज बुलाते होंगे, तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब आपके लिए कुछ फ़र्क नहीं पड़ता because इंसान तो सेम ही है। तो यहाँ पर साइट एक है लेकिन साइट के दो अलग अलग नाम है, ठीक है। Don't get offended with the name. All right, तो अब आगे हमको क्या बताया गया है, हमने प्रोटीनेशियस नेचर देख लिया एंजाइम का, हमने उसका 3D conformation देखा। अब हम आगे देखेंगे कैटालिटिक प्रॉपर्टी, एंजाइम की कैटालिटिक प्रॉपर्टी क्या बताई गई है। कैटालिटिक प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, किसी भी एंजाइम की एक्ट करने की क्या एक्टिविटी है, मतलब कोई भी एंजाइम किस पे अटैक करेगा, कैसे अटैक करेगा, उसको बोलते हैं कैटालिटिक प्रॉपर्टी। तो देखिए यहाँ पे हमको थ्योरी में क्या बताया गया है, enzymes are like inorganic catalyst. यानी कि अगर आप केमिस्ट्री की बात करो तो केमिस्ट्री में बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस ऐसे होते हैं जिनको अगर आप नेचुरली छोड़ दोगे तो वो नहीं होंगे जल्दी। उनको फास्ट करने के लिए हमको कुछ ना कुछ तरकीब लगानी पड़ती है। जैसे मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दूँ तो जैसे साइकिल का एग्जांपल आप ले सकते हो, साइकिल की चेन फास्ट करने के लिए उसमें ग्रीस लगाना पड़ता है ताकि साइकिल जल्दी जल्दी दौड़े, ठीक है। तो ऐसे ही आपके जो ये enzymes होते हैं वो एक तरीके के कैटलिस्ट होते हैं, एक तरीके के केमिकल कैटलिस्ट के जैसा काम करते हैं। मतलब ये enzymes जब आपके प्रोडक्ट के साथ रिएक्ट करेंगे तो आपका रिएक्शन फास्ट होगा, लेकिन ये एंजाइम खुद अपना क्वांटिटी रिड्यूस नहीं करते हैं। मतलब अगर मैं सीधी भाषा में बोलूँ तो जैसे कि समझ लो ओ my God picture अगर आपने देखा होगा तो उसमें अक्षय कुमार ने कृष्णा जी का रोल किया है। तो अक्षय कुमार जो है वो सिर्फ जो वो बुढ़े एक्टर हैं जिनका दुकान पूरे भूकंप में टूट जाता है, जो केस लड़ते हैं, उन एक्टर की सिर्फ वो हेल्प कर रहे थे। ओके, जो परेश रावल जी हैं, एक्टर का नाम परेश रावल है, I hope शायद सही नाम ले रही हूँ मैं, ओ my God movie में। तो अक्षय कुमार सिर्फ परेश रावल जी की हेल्प कर रहे थे, वो खुद कुछ नहीं कर रहे थे, वो सिर्फ रास्ता दिखा रहे थे। हमारा एंजाइम भी इसी तरीके से होता है। मुझे पता है कंपैरिजन बहुत मैंने अलग अलग लिया है, पर I hope आप रिलेट कर पा रहे हो। तो हमारा जो एंजाइम होता है, चाहे वो केमिकल एंजाइम हो चाहे वो बायोलॉजिकल एंजाइम हो, उसका काम यही है रिएक्शन को फास्ट करना। क्योंकि अगर आप नेचर के भरोसे छोड़ दोगे तो आपका रिएक्शन बहुत स्लो होगा, इतना स्लो होगा कि वो किसी काम का ही नहीं बचेगा। सो रिएक्शन को टाइम पे करना और फास्ट करना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कैटलिस्ट की। तो हमारे जो enzymes हैं वो बायो कैटलिस्ट हैं, enzymes हैं वो बायो कैटलिस्ट है, लेकिन वो काम करते हैं केमिकल कैटलिस्ट के जैसे। Enzymes are like inorganic catalyst, यानी chemical catalyst, and the influence, influence करना मतलब बदलना, असर दिखाना। तो ये कैटलिस्ट क्या करते हैं, they influence the speed of biochemical reactions. तो हमारे ये जो enzymes हैं ये हमारे बायोकेमिकल रिएक्शंस की स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, बहुत सारे enzymes ऐसे भी होते हैं जो हमारे बायोकेमिकल रिएक्शन की स्पीड कम कर देंगे। मतलब जब हमको मेटाबॉलिज्म नहीं करना है तो उस टाइम पे एंजाइम की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो enzymes नहीं आएंगे या अपोजिट enzymes आएंगे तो रिएक्शन स्लो हो जाएगा। तो डिपेंड करता है, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, नेचर में बहुत सारे टाइप के enzymes हैं। आपको रिएक्शन फास्ट करना है तो उसका अलग एंजाइम है, रिएक्शन स्लो करना है तो अलग एंजाइम है। जैसे फिर साइकिल का एग्जाम्पल लेती हूँ, साइकिल को फास्ट स्पीड में दौड़ाने के लिए गियर लगा हुआ होता है, बाइक में एक्सेलरेटर लगा हुआ होता है, और स्लो करने के लिए ब्रेक लगा हुआ होता है। इंस्ट्रूमेंट एक ही है लेकिन दो अलग अलग इक्विपमेंट्स से उसको कंट्रोल किया जा रहा है। ठीक इसी तरीके से हमारी बॉडी में भी अलग अलग टाइप के enzymes होते हैं जो स्पीड को फास्ट भी करते हैं, स्लो भी करते हैं। So enzymes influence the speed of biochemical reactions but they themselves remain unchanged. Enzyme के खुद के स्ट्रक्चर में कभी चेंज नहीं होगा। एंजाइम जितने सबस्ट्रेट आएंगे, समझो यहाँ पे एक सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल आया, ये सबस्ट्रेट नंबर 1 था, इस सबस्ट्रेट को हमारे एंजाइम ने चॉप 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 किया, ये सबस्ट्रेट निकल गया, ये सबस्ट्रेट बाहर आ गया। अब सेकेंड सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल आया, अब सेकेंड सबस्ट्रेट को एंजाइम चॉप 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 करेगा, सेकेंड सबस्ट्रेट खत्म, अब थर्ड सबस्ट्रेट आया। तो आप सबस्ट्रेट बदलते रह जाओगे लेकिन enzymes जो हैं उनका स्ट्रक्चर नहीं बदलता है।
एक पर्टिकुलर टाइम के लिए। हाँ, अगर आपने एक एंजाइम 10 बार 12 बार यूज़ कर ली है तो फिर जाके वो एंजाइम डीनेचर होती है, लेकिन एंजाइम की लाइफ साइकिल काफ़ी लंबी होती है। मतलब एंजाइम को आप बार बार रिसाइकल कर सकते हो क्योंकि एंजाइम खुद के ऊपर ज़्यादा असर नहीं होने देता है, वो बहुत बार काम करने के बाद का उसका फंक्शनिंग चेंज होता है। अदरवाइज बहुत आप एंजाइम को बार बार रिसाइकल कर सकते हो, मैं यही बोलूँगी। Okay, so they don't change themselves. After completion of the reaction and release of the product, they remain active to catalyze again. मतलब क्या बोला गया है, एक बार एंजाइम ने एक सबस्ट्रेट का रिएक्शन कर दिया तो अब वो सबस्ट्रेट निकल जाएगा, अब ये एंजाइम रेडी है दूसरे सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट करने के लिए। मतलब वो बोलते हैं ना कि एंजाइम अपने जगह पे ही रहता है, उसके पास सबस्ट्रेट आते जाता है आते जाता है। एक सबस्ट्रेट का काम हुआ, चलो वो चला गया, अब दूसरा सबस्ट्रेट आया, दूसरे सबस्ट्रेट को भी ये एंजाइम चॉप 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 करेगा, दूसरा चला जाएगा, अब तीसरा आएगा। सो एंजाइम को आप बार बार रिसाइकल कर सकते हो, ओके, पर एक पर्टिकुलर लिमिट तक। A small quantity of enzymes can catalyze the transformation of a very large quantity of substrate into an end product. मतलब क्या बोला गया है कि जैसे खाने में समझो आप 1 किलो सब्जी बना रहे हो, मम्मी घर पे खाना पकाती होगी तो आपने देखा होगा कि 1 किलो सब्जी में मुश्किल से 3 चम्मच नमक जाता है या 2 चम्मच नमक जाता है। 1 किलो सब्जी में 1 किलो नमक डालना पड़ता है क्या? बिल्कुल नहीं। ठीक उसी तरीके से आपका सबस्ट्रेट कितना भी बड़ा होने दो, एंजाइम बहुत कम अमाउंट में ज़रूरी होते हैं, एंजाइम की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं लगती है। आप सोचोगे इतना सारा सबस्ट्रेट है तो इतना सारा एंजाइम लगेगा इसको ब्रेक डाउन करने के लिए, ऐसा नहीं है। सबस्ट्रेट ज़्यादा होगा तो भी एंजाइम कम अमाउंट में ही ज़रूरी होगी। सो यहाँ पे हमको वही बताया गया है, small quantity of enzyme is sufficient. For example, एक एग्जाम्पल दिया गया आपको, सुक्रेज, ये एक एंजाइम का नाम है। हमेशा याद रखो जब भी किसी एंजाइम के नाम के आगे ASE suffix लगा हुआ होता है, सफिक्स यानी कि नाम के आखिर में, ओके, और प्रीफिक्स यानी नाम के पहले। सो जब भी किसी वर्ड के आगे आपको ASE दिखाई देता है मतलब वो एंजाइम का नाम है। तो सुक्रेज एंजाइम किसके ऊपर एक्ट करेगी? सुक्रोज के ऊपर। जैसे सेल्यूलेज एंजाइम सेल्यूलोज के ऊपर एक्ट करती है, जैसे लाइपेज एंजाइम लिपिड्स के ऊपर एक्ट करती है। तो यहाँ पे हमको एग्जाम्पल क्या दिया गया है, for example sucrase can hydrolyse, hydrolyse करना यानी ब्रेक डाउन करना in presence of water. So for example sucrase can hydrolyse 1 lakh times of sucrose as compared with its own weight. मतलब अगर सुक्रेज 1 ग्राम का है तो वो 1 लाख ग्राम सुक्रोज ब्रेक डाउन कर सकता है, मतलब अपने से 1 लाख गुना ज़्यादा अमाउंट का सबस्ट्रेट ब्रेक डाउन कर सकता है। सोचो कितना कम अमाउंट रिक्वायर्ड होता है एंजाइम का, बहुत कम amount of enzyme can do a lot of work, बहुत छोटा सा एंजाइम बहुत काम कर सकता है। ओके, अभी हम बात करेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, that is specificity of action. देखो अभी तक हमने 3 प्रॉपर्टीज की बात की, प्रोटीनेशियस नेचर यानी कि enzymes are made up of proteins. 3 dimensional conformation यानी हर एक एंजाइम के पास एक स्पेसिफिक साइट होती है जिसको हम बोलते हैं एक्टिव साइट या सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट। और फिर हमने बात की कैटालिटिक प्रॉपर्टी की। कैटालिटिक प्रॉपर्टी यानी कि हर एक एंजाइम जो है वो रिसाइकलेबल होती है और सबस्ट्रेट को ब्रेक डाउन करने के लिए बहुत कम अमाउंट ऑफ एंजाइम रिक्वायर्ड होता है। अब हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमको बताया गया है specificity of action. Specificity of action का मतलब वही है जो मैं आपको 4 बार बता चुकी हूँ। जैसे हर ताले की एक फिक्स्ड चाबी होती है, ठीक उसी तरीके से हर सबस्ट्रेट के लिए एक फिक्स्ड एंजाइम होता है। किसी भी सबस्ट्रेट पे कोई भी एंजाइम एक्ट करेगा ऐसा नहीं है, हर सबस्ट्रेट के लिए एक फिक्स्ड एंजाइम अवेलेबल है। So the ability of an enzyme to catalyse one specific reaction and essentially no other is perhaps its most significant property. मतलब क्या बोला गया है, फिर से पढ़ती हूँ। The ability of an enzyme to catalyze one specific reaction and essentially no other, यानी एक एंजाइम एक टाइम पे एक ही सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट करेगी, एक एंजाइम एक टाइम पे दो सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट नहीं करेगी। हर एक सबस्ट्रेट के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम है, याद रखो। हाँ, कुछ enzymes ऐसे होते हैं जो कभी कभी दो सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट करते हैं। क्या बोला मैंने? मोस्टली वैसे देखा जाए तो हर एक एंजाइम एक ही सबस्ट्रेट के लिए होती है। जैसे कि समझो आपका स्कूल का यूनिफॉर्म आपके माप का ही बनाया जाता है, उसको आपके अलावा कोई और नहीं पहन सकता, मतलब वो किसी और को प्रॉपरली फिट नहीं होगा। लेकिन हो सकता है कि अगर आपकी ट्विन सिस्टर या ट्विन ब्रदर हो जो सेम आपके साइज के हों तो उनको तो फिट हो सकता है ना। सो एक्सेप्शनल enzymes भी होते हैं। ओके, एक्सेप्शनल enzymes भी होते हैं। मैंने आपको हमेशा एक चीज़ बोली है, बायोलॉजी में कभी भी कुछ चीज़ फिक्स्ड नहीं होती है, हमेशा आपको एक्सेप्शंस देखने को मिलेंगे। तो 99% की अगर हम बात करें, यानी अगर हम मेजॉरिटी की बात करें तो enzymes are specific, यानी हर सबस्ट्रेट के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम है, हर ताले के लिए एक स्पेसिफिक चाबी है। पर कुछ enzymes ऐसे होते हैं जो फ्लेक्सिबल होते हैं, मतलब वो एक से ज़्यादा सबस्ट्रेट को भी ब्रेक कर सकते हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे, ये फिलहाल देख लो। स्पेसिफिसिटी ऑफ एक्शन के बारे में हमको क्या बताया गया है, आगे देखो क्या बोला गया है। Each enzyme acts upon a specific substrate और a specific group of substrates. तो क्या बोला गया हमको इधर पे, हर एक एंजाइम एक स्पेसिफिक सबस्ट्रेट के ऊपर ही एक्ट करेगी मोस्टली। यहाँ तक आपको समझ में आया है पक्का? अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं रिवर्सिबिलिटी ऑफ एक्शन में हमको क्या बताया गया है। ऑल राइट, तो अब हम पढ़ेंगे रिवर्सिबिलिटी ऑफ एक्शन के बारे में। रिवर्सिबिलिटी ऑफ एक्शन में हमको क्या बताया गया है, एक चीज़ हमेशा याद रखो कि एंजाइम को काम करने के लिए एक पर्टिकुलर टेम्परेचर और पर्टिकुलर पीएच की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है।
हमारी बॉडी में बहुत सारे टाइप के enzymes हैं, अलग अलग enzymes जो लिपिड को ब्रेक करते हैं, प्रोटीन के ऊपर एक्ट करते हैं, शुगर के ऊपर एक्ट करते हैं। तो हर एक एंजाइम के काम करने की एक स्पेसिफिक कंडीशन होती है कि मैं इन शर्तों पे ही काम करूँगा, ऐसे एंजाइम बोलता है। तो रिवर्सिबिलिटी ऑफ एक्शन में हमको यही बताया गया है कि ऐसे enzymes जो सेम प्रोडक्ट के ऊपर एक्ट कर रहे हैं लेकिन उनका कंडीशन अलग अलग है। मतलब जैसे समझो एक घर में अगर दो भाई हैं तो एक भाई पढ़ाई में अच्छा होगा लेकिन दूसरा भाई स्पोर्ट्स में अच्छा हो सकता है, या दोनों भाई पढ़ाई में अच्छे हैं लेकिन एक की पढ़ाई सुबह अच्छी होती है और एक की पढ़ाई शाम को अच्छी होती है। तो हैं दोनों भाई, ठीक है, लेकिन दोनों का कंडीशन अलग अलग है। समझ में आ रही बात? दोनों पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन दोनों अलग अलग टाइम पे पढ़ाई कर रहे हैं। तो यही चीज़ हमको रिवर्सिबिलिटी ऑफ एक्शन में एक्सप्लेन की गई है। Let me tell you how. तो देखो रिवर्सिबिलिटी ऑफ एक्शन में हमें क्या एक्सप्लेन किया गया है। Enzymes are very sensitive to temperature and pH। हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर और पीएच होता है, पीएच यानी एसिड और बेस का लेवल, ओके। तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर और हमारी बॉडी का पीएच, अगर हम ह्यूमंस या एनिमल्स की बात करें तो ये एक कांस्टेंट एनवायरनमेंट होता है। मतलब जब तक एनिमल्स की बॉडी का टेम्परेचर और पीएच कांस्टेंट रहेगा तब तक उसकी बॉडी एकदम मक्खन के जैसे काम करेगी, मतलब एकदम स्मूथ मेटाबॉलिज्म होगा। तो enzymes बहुत सेंसिटिव होते हैं, अगर ज़रा सा भी पीएच या टेम्परेचर ऊपर नीचे हुआ तो आपके enzymes की एक्टिविटी चेंज हो जाती है। So enzymes are very sensitive to temperature and pH. Each enzyme exhibits its highest activity at a specific pH. क्या बोला गया है हमको यहाँ पे कि हर एक एंजाइम एक स्पेसिफिक पीएच पे ही काम करेगी और उस पीएच को हम बोलते हैं ऑप्टिमम पीएच, यानी कि परफेक्ट लेवल। जैसे कि समझो अगर कोई आपसे पूछे कि आपकी पढ़ाई कौन से टाइम पे सबसे ज़्यादा बेस्ट होती है, तो आपको तीन ऑप्शंस दिए जाएंगे, मॉर्निंग, आफ्टरनून, नाइट। तो इसमें से जिस टाइम पे आप सबसे ज़्यादा फ्रेश फील करते हो और जिस टाइम पे आपकी सबसे ज़्यादा लर्निंग होती है या आप फोकस करते हो, वो आपका ऑप्टिमम पीरियड होता है। तो ऑप्टिमम वर्ड का मतलब होता है बेस्ट या परफेक्ट। तो हर एक एंजाइम एक स्पेसिफिक पीएच और एक स्पेसिफिक टेम्परेचर रेंज पे ही एक्टिव होता है, तो उस पीएच या उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं ऑप्टिमम लेवल, ऑप्टिमम पीएच या ऑप्टिमम टेम्परेचर। पीएच यानी कि एसिड बेस का level. Okay, alright. Any increase और decrease in pH causes decline in enzyme activity. क्या बोला गया है हमको यहाँ पे, अगर ज़रा सा भी आपका पीएच ऊपर गया या नीचे हुआ तो इससे आपके एंजाइम के एक्टिविटी पे असर पड़ेगा। आपकी एंजाइम एक्टिविटी सीधे डिक्लाइन हो जाएगी, एकदम नीचे चली जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दो enzymes का एग्जाम्पल दिया गया है, दोनों एंजाइम प्रोटीन के ऊपर एक्ट करती है, मतलब दोनों एंजाइम प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम है। प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम मतलब जो प्रोटीन को ब्रेक डाउन करेंगी, कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम मतलब जो कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक डाउन करेंगे, फैट डाइजेस्टिंग एंजाइम मतलब जो फैट के ऊपर एक्ट करेंगे। सो आपको दो enzymes का एग्जाम्पल दिया गया है, दोनों एंजाइम सेम काम करती हैं, प्रोटीन को ब्रेक डाउन करने का काम करती हैं, लेकिन दोनों की कंडीशन अलग अलग है, दोनों की शर्तें अलग अलग है। सो फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पे क्या दिया गया है, एंजाइम पेप्सिन जो आपके स्टमक में सेक्रेट होता है। देखो आपका अगर एलिमेंट्री कैनाल हम ड्रॉ करें तो समझो this is your alimentary canal. ये मुझे स्कूल में मेरी ड्राइंग टीचर ने माउथ बनाना सिखाया था, okay, this is the eyes, but ठीक है व्हाटएवर। सो यहाँ से माउथ से आपका एलिमेंट्री कैनाल स्टार्ट होता है, फिर यहाँ पे आपका फेरिंग्स होता है, यहाँ पे आपका लैरिंग्स, यहाँ पे नहीं होता, लैरिंग्स यहाँ पे होता है। So this is your larynx. फिर इसके बाद नीचे आप जाते हो तो आपके दो पाइप्स डिवाइड हो जाते हैं, एक ईसोफेगस और एक ट्रैकिया। ट्रैकिया में विंड जाता है और ईसोफेगस में फूड पाइप जाता है। तो समझो ये आपका फूड पाइप है, ठीक है। फिर ये ट्रैकिया आगे जाएगा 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 और आपका यहाँ पे स्टमक फॉर्म होगा। क्या फॉर्म होगा? जे शेप का स्टमक फॉर्म होता है। ह्यूमन न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में आप पढ़ोगे। और फिर स्टमक के बाद आपका इंटेस्टाइन स्टार्ट हो जाता है और इंटेस्टाइन के नीचे फिर आपका रेक्टम का वॉल आता है और रेक्टम के बाद आता है आपका एनस। ओके, सो क्या बोला गया है हमको यहाँ पे, हमारे स्टमक में एक स्पेशल एंजाइम बन रही है। कौन सी एंजाइम? Pepsin enzyme. और हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के स्टार्टिंग में एक पर्टिकुलर ऑर्गन होता है जिसको हम बोलते हैं डुओडेनम। मतलब स्टमक और इंटेस्टाइन के बीच में, देखो यहाँ पे आपका स्टमक, समझो ये आपका स्टमक है, तो स्टमक और इंटेस्टाइन के बीच का जो पॉइंट है यहाँ पे आपकी एक दूसरी एंजाइम प्रोड्यूस हो रही है जिसको हम बोलेंगे ट्रिप्सिन एंजाइम। क्या बोलेंगे इसको हम? Trypsin enzyme. मतलब स्टमक में पेप्सिन एंजाइम और इंटेस्टाइन में ट्रिप्सिन एंजाइम। देखो स्टमक के पास पेप्सिन एंजाइम प्रोड्यूस हो रही है और डुओडेनम, डुओडेनम यानी आपके स्मॉल इंटेस्टाइन का आगे का पार्ट। सो स्टमक में पेप्सिन एंजाइम बन रही है, डुओडेनम में ट्रिप्सिन एंजाइम बन रही है। दोनों एंजाइम प्रोटीन के ऊपर ही एक्ट करते हैं। दोनों एंजाइम किसके ऊपर एक्ट करते हैं? प्रोटीन के ऊपर, लेकिन दोनों का पीएच अलग अलग है। पेप्सिन का पीएच हमको कितना बताया गया है? See, enzyme pepsin is secreted in stomach, it shows highest activity at an optimum pH of 2, यानी कि आपकी जो पेप्सिन एंजाइम है ये एकदम एसिडिक कंडीशन में काम करेगी। ऐसा क्यों बोला गया है, इसका pH 2 क्यों बोला गया है? क्योंकि आपको भी पता है कि आपके स्टमक में HCl present होता है, एसिड प्रेजेंट होता है, इसीलिए स्टमक में जो भी enzymes एक्टिव रहेंगे वो ऑब्वियसली एसिडिक कंडीशन में ही काम करेंगे।
सो आपका जो पेप्सिन एंजाइम है उसका pH 2 है, यानी बहुत ज़्यादा एसिडिक, और उसी की जगह पे जो दूसरा एंजाइम है ट्रिप्सिन एंजाइम, वो भी प्रोटीन के ऊपर ही एक्ट कर रहा है, लेकिन वो स्मॉल इंटेस्टाइन में बन रहा है। कहाँ बन रहा है वो? स्मॉल इंटेस्टाइन के स्टार्टिंग में बन रहा है। और स्मॉल इंटेस्टाइन में जब आपका खाना आता है तो उसका pH change हो जाता है। स्टमक का pH acidic होता है क्योंकि उधर HCl present होता है, और इंटेस्टाइन का जो pH होता है वो अल्कलाइन होता है। अल्कलाइन माने बेसिक pH, यानी कि एसिड नहीं प्रेजेंट होता है, बेस प्रेजेंट होता है। तो जो एंजाइम बेसिक pH पे काम करेगी वो ऑब्वियसली बेसिक pH पे एक्टिवेट होगी और एसिडिक में काम नहीं करेगी। जो एंजाइम एसिडिक pH पे काम करेगी वो बेसिक में डीएक्टिवेट हो जाएगी। तो सेम प्रोडक्ट के ऊपर ये enzymes एक्ट कर रहे हैं। पेप्सिन भी प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, ट्रिप्सिन एंजाइम भी प्रोटीन के ऊपर एक्ट करती है, लेकिन दोनों का pH अलग अलग है क्योंकि दोनों का लोकेशन अलग अलग है। पेप्सिन एंजाइम का pH होना चाहिए 2 क्योंकि वो स्टमक में बन रही है। ट्रिप्सिन एंजाइम का pH है 9 क्योंकि वो इंटेस्टाइन के पार्ट में बन रही है। सो देखो एक ही प्रोडक्ट पे काम करने वाले दो अलग अलग enzymes का कैसे अलग अलग pH हमको बताया गया है। So trypsin in duodenum, duodenum यानी इंटेस्टाइन का स्टार्टिंग का part, it is most active at an optimum pH of 9.5, that is alkaline pH यानी बेस pH। देखो 7 जो होता है pH का, आपने लिटमस पेपर से टेस्ट किया होगा, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जो बच्चे बेचारे 10th में थे इस साल उनको पता नहीं लैब में जाने मिला ही नहीं है, तो आप यूट्यूब पे वीडियोज़ देख सकते हैं, एक्सपेरिमेंटल वीडियोज़ देख सकते हैं, बहुत सारे वीडियोज़ अवेलेबल है। आपको ये भी बताया गया होगा 9th standard में, 8th standard में कि लिटमस पेपर आप घर पर भी बना सकते हो, कैबेज से, रोज पेटल से, बहुत सारी चीज़ें आपको बताई गई है। तो यहाँ पे हमको क्या बोला जा रहा है कि आपका जो pH है, न्यूट्रल pH यानी 7 के नीचे जितना भी pH होगा वो एसिडिक यानी 1 से लेके 6.9 तक, और 7 के ऊपर 14 तक जो pH होगा वो बेसिक होता है, ओके, यानी उसको अल्कलाइन बोलते हैं। So pepsin enzyme is activated at acidic pH and trypsin enzyme is active at alkaline pH. Both these enzymes, that is pepsin and trypsin, they are protein digesting enzymes. ये दोनों enzymes किसके ऊपर एक्ट करते हैं? प्रोटीन के ऊपर एक्ट करते हैं, लेकिन दोनों का pH अलग है, ओके। और अब इसके आगे हम देखते हैं कि enzymes के ऊपर टेम्परेचर का क्या असर पड़ता है। आपको इतना समझ में आया है पक्का? ऑल राइट, तो एंजाइम के ऊपर pH का क्या असर होता है वो हमने देख लिया। सेम उसी तरीके से टेम्परेचर का क्या असर होता है वो भी हम फटाफट से समझ लेते हैं। Enzymes are destroyed at higher temperature of 60 to 70 degrees Celsius or below. They are not destroyed but they become active. मतलब क्या बोला गया है हमको, अगर हमारी बॉडी का टेम्परेचर या किसी भी मीडियम का टेम्परेचर 70 डिग्रीज 60 डिग्रीज के ऊपर अगर पहुंच गया तो आपके जो नॉर्मल enzymes होते हैं, जो एवरेज enzymes होते हैं, वो enzymes डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, उनका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर डीनेचर हो जाएगा।
सिंपल भाषा में बोलो तो enzymes मर जाएंगे अगर 60 डिग्रीज के ऊपर टेम्परेचर पहुंचा। 60 डिग्री से टेम्परेचर कम हुआ, मतलब 40 डिग्रीज के भी नीचे चला गया, 30 डिग्रीज के भी नीचे चला गया, तो enzymes मरेंगे नहीं, लेकिन वो इनएक्टिव हो जाएंगे, मतलब वो किसी काम के नहीं है, वो पैरालाइज्ड हो जाएंगे। सो टेम्परेचर एकदम ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, एकदम कम भी नहीं होना चाहिए। लेकिन कुछ enzymes ऐसी होती हैं जो 100 डिग्रीज पे एक्टिव होती हैं, 100 डिग्रीज पे बहुत अच्छा काम करती हैं, जो डीएनए रेप्लिकेशन में यूज़ होती हैं। तो देखो, मैं आपको हमेशा बोलते आ रही हूँ कि हम मोस्ट ऑफ the enzymes की बात करते हैं, हम एवरेज enzymes की बात कर रहे हैं, हम सारे enzymes की बात नहीं कर रहे हैं, एक्सेप्शंस हमेशा रहेंगे। सो यहाँ पे हमको एवरेज enzymes के बारे में बताया गया है कि मोस्ट ऑफ the enzymes जो होती हैं वो 60 टू 70 डिग्री सेल्सियस के ऊपर डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, और अगर टेम्परेचर एकदम कम हुआ तो वो इनएक्टिव हो जाती हैं। This inactive state is temporary and the enzyme can become active at suitable temperature. तो क्या बोला गया है हमको यहाँ पर कि जब आपका टेम्परेचर जो है, जब आपका टेम्परेचर रेंज जो है वो कम होता है तो आपके एंजाइम थोड़े टाइम के लिए इनएक्टिव हो जाते हैं, यानी टेम्परेरीली वो इनएक्टिव हो जाते हैं, लेकिन थोड़े टाइम के बाद वो फिर से एक्टिवेट स्टेट में आ जाते हैं। Most of the enzymes work at an optimum temperature between 20 degree Celsius to 35 degree Celsius. हमारी बॉडी का एवरेज टेम्परेचर 32 डिग्री सेल्सियस से 37 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। तो हमारे जो enzymes हैं वो भी इसी टेम्परेचर पे सबसे ज़्यादा ऑप्टिमम एक्टिविटी दिखाते हैं। हर एक एंजाइम का अपना अलग अलग ऑप्टिमम लेवल होता है, तो आप सारे enzymes को इसी कैटेगरी में काउंट नहीं कर सकते, लेकिन हम मोस्ट ऑफ the enzymes की बात कर रहे हैं। तो अब तक हमने कौन सी कौन सी प्रॉपर्टीज देखी एंजाइम की? Proteinaceous nature, 3D conformation, catalytic activity, specificity, reversibility. अब हम देखने जा रहे हैं enzymes के nomenclature के बारे में। तो देखो nomenclature के बारे में हमको क्या बताया गया है। There are various ways of naming enzymes. Enzymes का नामकरण करने के बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं। समझो पहला तरीका ये है कि जो एंजाइम है, अगर वो एंजाइम किसी प्रोडक्ट के ऊपर एक्ट कर रही है तो हम उस प्रोडक्ट से ही उसको नाम दे देंगे। जैसे कोई एंजाइम सुक्रोज को ब्रेक डाउन कर रही है तो हम उसको सुक्रेज बोलेंगे। कोई एंजाइम आपके सेल्यूलोज के ऊपर एक्ट कर रही है तो उसको हम सेल्यूलेज बोलेंगे। ओके, तो बेसिकली जब आप प्रोडक्ट के नाम से एंजाइम का नाम बनाते हो तो दोनों के बीच में फ़र्क कैसे पता चलेगा? दोनों के बीच में फ़र्क पता करने के लिए हम एंजाइम के नाम के एंडिंग के आगे एज लगा देते हैं, यानी सफिक्स में। सफिक्स और प्रीफिक्स आपने इंग्लिश में पढ़ा है। सफिक्स मतलब नाम का एंडिंग पार्ट और प्रीफिक्स मतलब नाम का स्टार्टिंग का पार्ट। तो पहला तरीका यही होता है कि आप ना एंजाइम के नाम के आगे एज लगा दो। तो देखो यहाँ पे हमको इंट्रोडक्शन में क्या बताया गया है। There are various ways of naming enzymes. Enzymes को नाम रखने के अलग अलग तरीके होते हैं।
Enzymes are named by adding the suffix ase to the name of the substrate on which they act. मतलब जिस सबस्ट्रेट के ऊपर आपका एंजाइम एक्ट कर रहा है उसी सबस्ट्रेट का नाम ले लो, बस उसके एंडिंग में एज लगा दो। जैसे कि प्रोटीन के ऊपर एक्ट करने वाले एंजाइम का नाम प्रोटीएज, सुक्रोज के ऊपर एक्ट करने वाले एंजाइम का नाम सुक्रेज और न्यूक्लिक एसिड के ऊपर एक्ट करने वाले एंजाइम का नाम न्यूक्लिएज। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। ये पहला तरीका है एंजाइम का नामकरण करने का। अब दूसरा तरीका क्या होता है? The enzymes can be named according to the type of function they perform. कभी कभी कुछ कुछ enzymes ऐसे होते हैं, आपने 9th और 10th में पढ़ा है इसके बारे में, कि वो हाइड्रोजन ऐड करने में हेल्प करते हैं या हाइड्रोजन को रिमूव करने में हेल्प करते हैं। कुछ कुछ एंजाइम कार्बन डाइऑक्साइड को ऐड करते हैं या रिमूव करते हैं। तो कभी कभी हम enzymes को उनके फंक्शन के हिसाब से नाम देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल डीहाइड्रोजनेज। डीहाइड्रोजनेज ये नाम से हमको क्या समझ में आ रहा है? हमेशा याद रखो बायोलॉजी या केमिस्ट्री में DED का मतलब होता है रिमूवल। इस वर्ड का मतलब क्या होता है? रिमूवल। और आगे क्या बोला गया है? डीहाइड्रोजनेज, यानी कि ये एक ऐसी एंजाइम है, ये एंजाइम है, ये हमको कैसे पता चला? क्योंकि इसके नाम के आगे एज लगाया गया है। तो ये जो एंजाइम है, ये एंजाइम आपके मॉलिक्यूल में से हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को रिमूव कर रही है, यानी कि डीहाइड्रोजनेज। जब आपको हाइड्रोजन रिमूव करना है तो आप डीहाइड्रोजनेज एंजाइम यूज करोगे। तो डीहाइड्रोजनेज के नाम से ही पता चल रहा है कि वो हाइड्रोजन रिमूव कर रही है। दूसरा एग्जाम्पल दिया गया है carboxylase. Carboxylase enzyme carbon monoxide add करता है, डीकार्बोक्सिलेज कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव करता है। तो enzymes के फंक्शन के हिसाब से भी हम उसका नाम रख सकते हैं। कोई एंजाइम हाइड्रोजन ऐड करेगा तो उसको हाइड्रोजन एडिंग ऐसा कुछ एंजाइम नाम रख सकते हैं, पर उसका है नहीं। समझो रिमूवल का एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर हाइड्रोजन रिमूव कर रहे हैं तो डीहाइड्रोजनेज, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव कर रहे हैं तो डीकार्बोक्सिलेज, अमीनो एसिड रिमूव कर रहे हैं तो डीएमिनेशन। आप एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में पढ़ोगे, ओके। अमीनो एसिड को रिमूव करना यानी डीएमिनेशन, अमोनिया ग्रुप को जब आप रिमूव करते हो, सो डीएमिनेज एंजाइम उधर पे यूज होता है। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग तरीके हैं एंजाइम के नामकरण करने के। पहला तरीका हमने क्या बोला, एंजाइम के नाम के आगे एज लगा देना। दूसरा तरीका हमने क्या बोला, एंजाइम के फंक्शन के हिसाब से उसको नाम देना। हाइड्रोजन रिमूव कर रहा है तो डीहाइड्रोजनेज, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव कर रहा है तो डीकार्बोक्सिलेज। ओके, ऑक्सीडेज क्या करेगा, ऑक्सीजन ऐड करने में हेल्प करेगा। डीऑक्सीडेज होता तो ऑक्सीजन रिमूव करने में हेल्प करता। Some enzymes are named according to the source. अब तीसरा तरीका क्या है, कभी कभी हम एंजाइम को उसके सोर्स के थ्रू भी नाम देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पपैया से जो एंजाइम हमको मिलता है उसको हमने नाम दे दिया पैपेन, जो डाइजेशन में हेल्प करता है।
आपके पाइनएप्पल फ्रूट में से जो एंजाइम मिलता है उसको हमने नाम दे दिया ब्रोमिलेन। मतलब पाइनएप्पल एक्चुअली ब्रोमिलेशिया फैमिली से बिलोंग करता है। प्लांट्स में जो किंगडम होते हैं, फिर फाइलम होता है और फिर फैमिली होती है, तो उसमें से ब्रोमिलिएसिए करके एक फैमिली होती है जिसमें पाइनएप्पल फ्रूट्स ग्रो होते हैं। तो पाइनएप्पल में से जो एंजाइम बन रही है ब्रोमिलेसिए फैमिली से, तो उस एंजाइम का नाम हमने ब्रोमिलेन रख दिया। तो सोर्स के हिसाब से, जैसे कि इंडिया के प्लांट को मैंगो को मैग्नीफेरा इंडिका बोलते हैं क्योंकि वो इंडिया का प्लांट है। मतलब ये बहुत रैंडम एग्जाम्पल है, पर मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि जिस सोर्स से आपको एंजाइम मिल रहा है आप उस सोर्स के थ्रू भी वो नाम रख सकते हो। तो तीन तरीके कौन से कौन से देखे हमने एंजाइम के नामकरण करने के। सबसे पहले तो एंजाइम के आगे एज लगाना पड़ता है। आप एंजाइम के फंक्शन के हिसाब से भी उसका नाम रख सकते हो, एंजाइम के सोर्स के हिसाब से भी उसका नाम रख सकते हो। और जो चौथा तरीका है जो वर्ल्ड वाइड इंटरनेशनल लेवल पे फॉलो किया जाता है, according to the international code of enzyme nomenclature, nomenclature यानी कि नामकरण, the name of each enzyme ends with an ase. हर एक एंजाइम का एंडिंग किससे होना चाहिए, ये इंटरनेशनल कोड है, इसको आप नहीं बदल सकते, ये पूरी दुनिया में फॉलो किया जाता है। तो क्या बोला गया है हमको इधर पे, हर एक एंजाइम का स्पेलिंग किससे एंड होना चाहिए, ase, ASE। So every enzyme should end with an ase and it should consist of double name. जैसे बाइनोमियल nomenclature, हर एक ऑर्गेनिज्म के दो दो नाम होते हैं। जैसे ह्यूमंस को होमोसेपियन बोला जाता है, मैंगो के प्लांट को मैग्नीफेरा इंडिका बोला जाता है। ओके, सो इसी तरीके से एंजाइम के भी दो नाम होते हैं। दोनों नाम में से पहला नाम किसका होता है और दूसरा नाम किसका होता है। देखो, it consists of double name. The first name indicates the nature of the substrate upon which the enzyme acts. मतलब जो दो नाम होंगे हमारे एंजाइम के, उसमें से पहला नाम सबस्ट्रेट का होगा जिसके ऊपर एंजाइम एक्ट करने वाला है, और दूसरा नाम किसका होगा, and the second name indicates the reaction catalysed. मतलब पहला नाम सबस्ट्रेट का और दूसरा नाम कि कौन सा रिएक्शन हो रहा है, आप एडिशन कर रहे हो, रिमूवल कर रहे हो, क्या कर रहे हो, उस हिसाब से। जैसे समझो एक एग्जाम्पल देके समझाती हूँ। For example pyruvic decarboxylase. Pyruvic decarboxylase में क्या होगा, पायरुवेट एक ऐसे टाइप की शुगर है, ओके, जो ग्लाइकोलिसिस पाथवे के टाइम पे बनती है। मतलब एक पर्टिकुलर पाथवे जो आप रेस्पिरेशन चैप्टर में पढ़ोगे उसमें पायरुवेट शुगर बनती है। तो पायरुवेट शुगर के ऊपर जो एंजाइम एक्ट कर रही है उस एंजाइम का नाम क्या दिया गया है, पायरुविक डीकार्बोक्सिलेज। यानी पायरुविक एसिड से एक कार्बन डाइऑक्साइड का ग्रुप रिमूव करना, डीकार्बोक्सिलेज मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को हम रिमूव कर रहे हैं, तो बन गया एंजाइम का नाम। सबस्ट्रेट का नाम पहले लिख दिया और वो क्या फंक्शन कर रहा है वो सेकंड नाम दे दिया। सो पायरुविक डीकार्बोक्सिलेज कैटलाइजेस, यानी कि वो क्या काम कर रहा है, The removal of CO2 from the substrate pyruvic acid. तो पायरुविक एसिड से कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है, इसीलिए एंजाइम का नाम हमने रखा पायरुविक डीकार्बोक्सिलेज। अगर पायरुविक एसिड से हाइड्रोजन ग्रुप निकलता तो हम क्या नाम रखते हैं एंजाइम का? देखो ये मैं आपको क्वेश्चन दे रही हूँ, आपको कमेंट में करके बताना है। हमने अभी अभी पढ़ा था कि जब आपके प्रोडक्ट में से हाइड्रोजन रिमूव होता है तो हम उस एंजाइम को डीहाइड्रोजनेज बोलते हैं। जब कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होता है तो हम उस एंजाइम को डीकार्बोक्सिलेज बोलते हैं। तो यहाँ पे हमको क्या एग्जाम्पल दिया गया है, पायरुविक एसिड है। पायरुविक एसिड में से कार्बन डाइऑक्साइड आप रिमूव कर रहे हो तो उस एंजाइम को हम पायरुविक डीकार्बोक्सिलेज बोल रहे हैं। अगर मैं पायरुविक एसिड में से कार्बन डाइऑक्साइड की जगह हाइड्रोजन रिमूव करूँ तो उस एंजाइम को हम क्या बोलेंगे, एंजाइम का नाम क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव किया तो पायरुविक डीकार्बोक्सिलेज, हाइड्रोजन रिमूव करने के लिए ये नाम लगाया जाता है। तो अगर पायरुविक एसिड से कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव किया तो पायरुविक डीकार्बोक्सिलेज, अगर हाइड्रोजन रिमूव किया तो क्या नाम आएगा एंजाइम का? देखो इधर लिखा हुआ है, आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। पायरुविक एसिड से अगर हाइड्रोजन रिमूव किया तो एंजाइम का नाम क्या होगा? ओके, ऑल राइट। अब आगे देखो, ये आपका होमवर्क है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। आगे देखो क्या बताया गया है, the enzyme glutamate pyruvate. अब ये सेकंड एग्जाम्पल है। ग्लूटामिक एसिड भी एक टाइप की आपकी एसिडिक या शुगर होता है। तो ये तीन नाम का एंजाइम है, ये तीन नाम का एंजाइम है, ग्लूटामेट पायरुवेट ट्रांसएमिनेज। मतलब इधर पे क्या हो रहा है, the transfer of an amino group from substrate glutamate to another substrate pyruvate. मतलब ग्लूटामेट करके एक एसिडिक कंपोनेंट है जिसमें से एक अमीनो ग्रुप ट्रांसफर किया जा रहा है पायरुवेट में। देखो एंजाइम का नाम क्या बोला हमने, ग्लूटामेट पायरुवेट ट्रांसएमिनेज। फटाक से इधर पे लिखती हूं मैं, ग्लूटामेट पायरुवेट ट्रांसएमिनेज। इसका मतलब क्या है, जो लास्ट नाम रहता है वो फंक्शन का है। तो यहाँ पे क्या फंक्शन हो रहा है, कोई एक अमीनो ग्रुप है उसको हम ट्रांसफर कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं, पर कहाँ से ला रहे हैं और कहाँ डाल रहे हैं। तो जो पहला है, इधर से अमीनो ग्रुप लिया जा रहा है और इधर पे अमीनो ग्रुप ट्रांसफर किया जा रहा है। तो यहाँ का अमीनो ग्रुप यहाँ पे ट्रांसफर किया जा रहा है, किसकी मदद से, इस एंजाइम की मदद से। तो ऐसे अलग अलग तरीकों से एंजाइम का नामकरण किया जाता है। अगर आप आगे जाके एंजाइमोलॉजी की स्टडी करोगे, मतलब 15वीं करने के बाद ये स्पेशलाइजेशन आता है। इस एंजाइमोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके ऊपर लोग पीएचडी करते हैं या रिसर्च करते हैं। बहुत बहुत अच्छी स्टडी है, पर बहुत टाइम लगता है इस पर रिसर्च करने के लिए, बहुत पैसा लगता है। ओके, सो एंजाइमोलॉजी एक ऐसी स्टडी है जहाँ पे ये सारी चीज़ें यूज़ होंगी कि कौन से एंजाइम का नाम कैसे रखना है। ओके, So these are the different examples of enzymes और ये था आपका प्रॉपर्टीज़ ऑफ एंजाइम। आज हमने enzymes की प्रॉपर्टी देखी और nomenclature देखा। क्लासिफिकेशन भी इसी वीडियो में कवर करना था, लेकिन ये वीडियो बहुत लंबी हो गई है, तो क्लासिफिकेशन और आगे का पार्ट अब हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आज का सेशन पढ़ने में मज़ा आया है, आज की वीडियो देखने में मज़ा आया है, तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करना आंसर जो मैंने पूछा है, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। 10th standard के साथ भी आप ये वीडियो शेयर कर सकते हो क्योंकि वो 11th में जाने वाले हैं, और जो ऑलरेडी 11th में हैं वो भी ये वीडियो ज़रूर देखें क्योंकि 11th अगर आपका स्ट्रॉन्ग नहीं है तो 12th आपको समझ में नहीं आएगा। और जो स्टूडेंट्स 12th में है वो एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से भी ये वीडियो देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो ताकि ज़्यादा लोगों तक चैनल पहुंच सके, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके और हमारी भी हेल्प हो सके। टेलीग्राम ग्रुप अब तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। मिलते हैं जल्दी, हैप्पी स्टडिंग, अच्छे से पढ़ो, घर पे रहो, ध्यान रखो और चैनल को शेयर करो। Thank you, stay tuned, see you soon.